नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज सेंसेक्स ने साठ हज़ार का आंकड़ा टच किया है, काफ़ी खुशी की बात है। ऊपर के लेवल से हमको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है। निफ्टी अपने रेजिस्टेंस पे जो है एक बार के लिए प्रॉफिट बुकिंग दिखा रहा है, उसी कारण सेंसेक्स भी फिसलेगा, आपको पता ही है। लेकिन साठ हज़ार के ऊपर का सेंसेक्स ये हमारे लिए एक बड़ी अचीवमेंट है, एज अ कंट्री अचीवमेंट है। एज एन इन्वेस्टर हम सबको इस पर प्राउड फील करना चाहिए कि हम जिस बाज़ार में हैं उस बाज़ार में अगर हम तरीके से चीज़ों को खरीदते हैं, अच्छी चीज़ों को खरीदते हैं, तो लॉन्ग रन में हमें प्रॉफिट वो बाज़ार देती है। अगर आप पिछले दस सालों में सेंसेक्स का रिटर्न भाई साहब कैलकुलेट करोगे तो चार सौ परसेंट का रिटर्न है। दस सालों में चार सौ परसेंट का रिटर्न बहुत बड़ा नंबर होता है। दस साल में आपका पैसा चार गुना हो गया। कुछ भी कहा जाए कि बाजार में बबल है, ये है, वो है, बाजार हर चीज़ से आगे बढ़ते हुए ऊपर ही जाएगी। अगर देश को आगे बढ़ना है तो बाजार को तो आगे जाना ही पड़ेगा। ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग आ रही है, वहाँ पर आपको कुछ ऐसा नहीं सोच लेना है कि नहीं नहीं बाजार गिरने लगी तो गिरती ही रहेगी, भागने लगी तो भागती ही रहेगी। आपको स्मार्ट डिसीजन लेना है। यहाँ पर साठ हज़ार की खुशी हम सिर्फ इसलिए मना रहे हैं कि हमें पता चले कि ये जो एक मतलब होता है ना कि जैसे कि आप कोई भी काम करो तो कह देते हैं कि भैया सौ में से सौ नंबर आए तो वाह लाजवाब है, और सौ में से निन्यानवे भी रह गया तो कसक रह जाती है। समझ रहे हैं ना, मतलब हंड्रेड परसेंट आप अपना दीजिए, अदरवाइज मत दीजिए। तो वैसे ही जब होल नंबर्स में कोई बात होती है, जैसे कि पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, जैसे कि हमारे सामने सेंसेक्स जब से हम बाजार में हैं चार गुना हो चुका है, तो उसकी मैंने बात की। और ये बहुत बड़ी बात है, बहुत ज़्यादा बड़ी बात है, क्योंकि एक समय यकीन नहीं होता है कि अभी जैसे हम यहाँ पर खड़े हैं, हम ये सोचें आज से दस बारह साल बाद, पंद्रह साल बाद सेंसेक्स ढाई लाख पे खड़ा होगा, तो मतलब अभी ये सोच के ही हम सहम जाएंगे ऐसा होगा क्या। हमको लगता है कि निफ्टी पंद्रह हज़ार, सोलह हज़ार, सत्रह हज़ार ही रहेगी, मतलब ऐसा फील आता है ना अंदर से कि निफ्टी का मतलब सोलह सत्रह हज़ार, सेंसेक्स का मतलब साठ सत्तर हज़ार, ऐसा फील आता है। लेकिन हमको ये मानना पड़ेगा, क्योंकि मैं भी यही मतलब शुरुआत में मेरी भी ऐसी सोच थी, और अब आप देखिए कितना कमाल हो रहा है, हमारे सामने हो रहा है। मैं इस बात से बिल्कुल इनकार नहीं करता बाज़ार ओवर वैल्यूड है, लेकिन बाज़ार जो कर रही है उसके पीछे वो अपनी लॉजिक देती रहेगी। तो इस बाज़ार में आपको पार्टिसिपेट तो करना है, इन्वेस्टिंग करनी है, ये आप डिसीजन लो कब करनी है, क्योंकि मैंने हमेशा बोला है इन्वेस्टिंग करने के लिए सही समय का इंतजार कीजिए। वो सही समय एक साल, दो साल, तीन साल अंतराल के बाद, तीन साल के इंतजार के बाद, तीन साल के अंतराल के बाद आ सकता है, तो उसके लिए आपके पास कैश होना चाहिए। लेकिन अगर आप इन बिटवीन पार्टिसिपेट करना चाहते हो, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग कर सकते हो, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते हो, इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हो। और अगर आप ये सोचते हो कि रोज़ रोज़ आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, तो गलत सोचते हो दोस्त, आज नहीं तो कल आपको बाजार गलत प्रूफ करेगी। Mark my words, note my words. तो आप सभी को शुभकामनाएं। सेंसेक्स साठ हज़ार और होल नंबर्स में चालीस, पचास, साठ पे हम आकर खड़े हैं, तो ये बड़ी अचीवमेंट है। तो बाजार को एक थम्स अप, आप सबको भी शुभकामनाएं फिर से। अब बात कर लेते हैं निफ्टी आईटी इंडेक्स की, क्योंकि आज इसने बाजार को जो सहारा दिया है, क्योंकि इंडिया विक्स बढ़ा है, क्योंकि जो ओवरऑल मार्केट है वहाँ पर सिनारियो कुछ खास ठीक है नहीं आज, ठीक है। अगर निफ्टी आईटी इंडेक्स इतना बढ़िया ना परफॉर्म कर रहा होता, यहाँ पर भी ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग आई गई है, लेकिन चार दिनों की परफॉर्मेंस आप यहाँ पर देखिए, निफ्टी को दमदार सहारा इसने दिया है और आज भी सहारा ही दे रहा है। मतलब अकेले ये खड़ा है एक तरफा, बाकी स्टॉक्स तो गिर ही रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद ये इंडेक्स निफ्टी और सेंसेक्स को अभी तक सुरक्षित संभाल के रखा हुआ है। अब कुछ बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट TATA MOTORS. कल मैंने एक लेवल आपको समझाया था और 15 मिनट की कैंडल पे आप जाकर फिबोनाची वाली वीडियो देखिए। आज TATA MOTORS का जो हाई है ना, अब आप कहोगे कि ये तो तुक्का लग गया, ठीक है भाई तुक्का लग गया, कोई बात नहीं। ये तुक्के पे भी, मतलब आप फिबोनाची को अगर तुक्का भी बोलते हो, मैं गारंटी दे सकता हूँ इस तुक्के पे आप ट्रेड करके देखो और लॉस करके दिखा दो। वीडियो आई बटन पे है सेटअप, वहाँ पर मैंने आपको समझाया है और मैंने यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करी, आप कहोगे तुक्का लग गया, ठीक, कुछ भी ठीक है। और जो प्रूफ गैंग है वो टेलीग्राम पे जुड़ जाएंगे, अगर मन होगा तो शेयर कर देंगे, वहाँ पर प्रूफ गैंग को प्रूफ देना पड़ता है। अब इंपॉर्टेंट बात, जो ट्रेड हमने सही जगह पे पकड़ा हो, अगर हम उसको सही जगह पे एग्जिट कर पाएँ तो उससे बेटर कुछ होता नहीं। कुछ खास नहीं गिर गया TATA MOTORS, ऊपर के लेवल से शायद दो ढाई परसेंट फिसला है, लेकिन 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 वो भी बड़ी चीज़ है, क्योंकि यहाँ पर हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाता और हमको सिर्फ छः परसेंट का प्रॉफिट मिलता आठ परसेंट के बजाय। अब ये आठ परसेंट का प्रॉफिट मैंने क्यों सेट किया है वो मैंने आपको कई बार समझाया हुआ है, बार बार नहीं समझाऊंगा। लॉजिक क्या थी ट्रेड लेने की। स्विंगर सेटअप पे हमको बाय मिला था, जो लोग स्विंगर सेटअप खरीदे होंगे उनको पता होगा, बाकी आपको खुद मैं बता रहा हूँ। दो सौ पंचानवे का लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट बताया था मैंने आपको। तीन सौ के ऊपर यहाँ पर आपको नॉर्मल खरीदारी भी कर लेनी चाहिए थी। नॉर्मली अगर आप साइकोलॉजिकली चीज़ों को समझते हो, साइकोलॉजिकल लेवल्स पे ट्रेड करते हो, तो भी आपके लिए तीन सौ का लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट था। प्लस अगर आप वॉल्यूम एक्शन ट्रेडिंग के हिसाब से ट्रेड लेना चाहते थे तो यहाँ इस कैंडल पे आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे पॉजिटिव साइड का। पीछे से भी आपको कुछ ऐसा खतरा नज़र नहीं आ रहा था। तो हमारे पास कई कंफर्मेशन थी। स्विंगर सेटअप पे हमको पहले तो बाई मिला, उसके बाद क्या हुआ, स्विंगर सेटअप पे बाई मिलने के बाद हमारे साथ क्या हुआ कि दो सौ पंचानवे का जो रजिस्टेंस था उसको तोड़कर ये स्टॉक ऊपर गया। उसके बाद तीन सौ का भी लेवल था तो वहाँ पर भी क्वांटिटी ऐड हो गई। उसके बाद आठ परसेंट का प्रॉफिट मिला, हमने वहाँ पर एग्जिट किया। अब ट्रेड लेने की लॉजिक मैंने बताई, एग्जिट करने की भी लॉजिक मैंने आपको समझाई कि पंद्रह मिनट की कैंडल पे अगर हमने ट्रेड लिया है, जैसे कि पिछले दिन भी मैंने आपको कहा था स्विंग ट्रेड लीजिए, इंट्राडे ट्रेड लीजिए, और वहाँ पर जब आप दो तीन दिन के लिए स्विंग ट्रेड लेते हो, स्विंग ट्रेड का ये मतलब नहीं कि आप दस दिन बैठे रहोगे, स्विंग ट्रेड एक दिन में भी खत्म होता है। स्विंग का मतलब समझिए, स्टॉक जो है वो स्विंग ले रहा है, मतलब कि गिरा और ऐसे जा रहा है, आपको ये, ये वाला पार्ट पकड़ लेना है क्योंकि ये स्विंग है। स्विंग का मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब ये चीज़ें आपको यहाँ नहीं, आप ना बॉटम पकड़ पाओगे ना टॉप पकड़ पाओगे। आप यहाँ एंट्री करो, यहाँ एग्जिट करो, काम खत्म। आज तो हम टॉप पकड़ लिए, कोई बात नहीं, फिबोनाची को धन्यवाद, तुक्के को धन्यवाद, तुक्का लगना चाहिए, तुक्का नहीं लगेगा बाजार में तो मज़ा कैसे आएगा, समझ रहे हैं। खैर तुक्का लगने का ये मतलब नहीं है कि आप जो है कभी सही नहीं होगे। तुक्का तो उनका भी लगता है जो हमेशा सही होते हैं, जो कि कोई नहीं होता है। तुक्का तो उनका भी लग जाता है जो हमेशा गलत होते हैं, जो कि कोई नहीं होता है। इस बाज़ार में ना कोई हमेशा सही हो सकता है, ना कोई हमेशा गलत। आंख बंद कीजिए, सारे ट्रेड्स आप इलॉजिकल लीजिए, उसके बावजूद भी आपको कुछ ऐसे ट्रेड्स मिलेंगे जो आपको प्रॉफिट देकर जाएंगे। क्या करेंगे फिर? आप कुछ नहीं कर सकते। ये बाज़ार की खूबी है, ये बाज़ार का नेचर है। बाज़ार को अपने नेचर पे काम करने दीजिए, आपको अपने नेचर पे काम करना है, तरीका निकालना है, क्योंकि बाज़ार ना किसी की सगी है ना किसी की दुश्मन है। अगर आपको लेना आता है तो आप बाज़ार से ले लोगे। वही तरीका मैं आपको सिखाने की हमेशा कोशिश करता रहता हूँ। ट्रेड लेने की लॉजिक, एग्जिट करने की लॉजिक समझा दी। आई बटन वाली वीडियो जरूर देख लेना, अंत में भी वीडियो आपको मिलेगी। 425 के ऊपर की क्लोजिंग बीपीसीएल रेजिस्टेंस का लेवल है 425, उसके ऊपर क्लोज किया, 15 मिनट पे ट्रेड मिला, अवॉइड मत कीजिएगा। स्विंगर सेटअप पे बाई मिला तो भी अवॉइड मत कीजिएगा। जिनके पास सेटअप है वो तो अवॉइड करेंगे ही नहीं। यहाँ पर भी आपको बढ़िया ट्रेड मिल सकता है। एक स्टॉक बताएंगे महिंद्रा एंड महिंद्रा फाइनेंस। आज देखिए यहाँ पर गिरावट आई है, ठीक, काफ़ी दिन बाद ऐसी गिरावट हमको देखने को मिल रही है। लेकिन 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 ये जो गिरावट है यहाँ पर अगर आप देखोगे डेढ़ परसेंट की गिरावट है। आप अगर पीछे जाते जाओगे जाते जाओगे तो ऐसी गिरावट इसने दिखाई नहीं है कई दिनों से। हमने पोर्टफोलियो में जब से डाला है उसके बाद हमको लेने का मौका इसने दिया और फिर लगातार भागा है, ठीक। अब ये पहली बार गिर रहा है। अब क्या यहाँ पर हमको अलर्ट सिग्नल मिल गया? नहीं। अगर आपको वॉल्यूम एक्शन ट्रेडिंग की वीडियो का रिवीजन नहीं करना तो मत कीजिए, लेकिन मैंने किया है, मैं समझता हूँ उसको। उस हिसाब से अभी तो हमको यहाँ पर सेल साइड का ट्रेड मिला नहीं, मतलब एग्जिट नहीं करना है। 177 के आसपास बढ़िया लेवल है सपोर्ट का, तो वहाँ तक तो हम इंतजार करेंगे। जिनको ये डर लग रहा है स्विंग ट्रेड एग्जिट कर लें, ये कर लें, वो कर लें, आप अपना स्मार्ट डिसीजन लीजिए। जो लोग इन्वेस्टमेंट करके बैठे हैं वो भी अपना स्मार्ट डिसीजन लेंगे कि अगर ये स्टॉक वापस अपने रेट पे आ गया, वापस 20% नीचे चला गया, तो भी आपको तकलीफ नहीं होनी चाहिए, आपको भरोसा होना चाहिए। इन्वेस्टमेंट का ये मतलब नहीं कि आपको पहले दिन से और आखिरी दिन तक प्रॉफिट ही प्रॉफिट होता रहे। इन्वेस्टमेंट का मतलब ये भी होता है कि 50 दिन स्टॉक नहीं चलेगा, 10 दिन में 50% भाग जाएगा, समझ रहे हैं ना? तो ऐसे समझा कीजिए इन्वेस्टमेंट को। एक स्टॉक है चंबल फर्टिलाइजर्स, आज यहाँ पर बढ़िया मोमेंटम आया है। 15 मिनट का ट्रेड आप यहाँ पर जाकर देखिए, आपको खुद पता चलेगा। मैं कुछ समझा रहा हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक। यहाँ पर आप मोमेंटम देखिए, छो-, छोटा वॉल्यूम, यहाँ पर आप मोमेंटम देखिए, छोटा वॉल्यूम, लेकिन यहाँ पर जब बाजार खुली बड़ा वॉल्यूम, वॉल्यूम एक्शन ट्रेडिंग के हिसाब से देखिए तो क्या यहाँ पर बाई सिग्नल आपको था? बिल्कुल था। यहाँ पर ऊपर के लेवल से सेल ऑफ क्यों आ गया वो आपको पता है। यहाँ पर क्यों अभी तक नहीं आया? क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम बहुत तगड़ा हुआ है, यहाँ पर भी हुआ, यहाँ पर भी हुआ, इवन यहाँ पर भी हुआ। तो यहाँ पर भी उम्मीद यही है कि 322-21 का जो लेवल है ये इसको आज नहीं तोड़ने वाला है, क्योंकि वॉल्यूम हमारे पक्ष में है। अब कुछ बाजार में ही गड़बड़ी हो जाए तो वो तो बदल ही जाएगा, लेकिन आप खुद सोच कर देखिए, अभी 2 बज रहे हैं, अभी 1.5 घंटे का ट्रेड बाकी है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये ऊपर ही जाएगा या यहीं पर अपना सपोर्ट ये बना लेगा। क्यों? वॉल्यूम एक्शन जो ट्रेडिंग है वो वाली वीडियो आप देखोगे, बात को समझ जाओगे। अब कुछ लोग कहते हैं कि ये भी पोर्टफोलियो का स्टॉक था, आपको बता दें आज बढ़िया भागा है 5%। कुछ स्टॉक्स हैं जो परफॉर्म नहीं किए हैं पोर्टफोलियो में। पहला तो हाइडलबर्ग सीमेंट, जहां लिए थे वहीं पर आकर खड़ा है, 275 के ऊपर भी गया था लेकिन वापस घूम के वहीं पर आ गया, तो इसने निराश किया है, काफ़ी निराशाजनक प्रदर्शन रहा है इसका। एक स्टॉक जिसने तो हमको लॉस ही दिया है, अब क्या कहें, कोरोमंडलम क्या करें भैया, ये चल ही नहीं रहा है।
आठ सौ बीस रुपये के आसपास हमने खरीदा था, वहाँ से ये लॉस ही दिखा रहा है। गया था, गया था, ऊपर भी गया था आठ सौ चालीस के आसपास, लेकिन अभी तो लॉस में है। तो क्या करें, यहाँ पर एग्जिट करना है? नहीं, एग्जिट तो नहीं करना है। अगर हमको ऐड करना होगा तो हम सात सौ के लेवल का इंतजार करेंगे, उससे पहले कोई यहाँ पर अभी तो ट्रांजैक्शन नहीं करना है। ये हो गई कुछ बातें जो आपसे करनी थी अभी इस वीडियो में। निफ्टी एनालिसिस वाली वीडियो, निफ्टी ट्रेडर सेटअप की परफॉर्मेंस सब कुछ लाएंगे, ऑप्शन ट्रेड कैसा रहा आज का बताएंगे, समझाएंगे। अभी अलविदा ले रहे हैं आपसे। सेंसेक्स साठ हज़ार के नंबर पर आकर खड़ा है, सेंसेक्स साठ हज़ार हमको दिखा रहा है, अभी नीचे आ चुका है। तो उम्मीद यही है कि सेंसेक्स आज साठ हज़ार के लेवल को बचा ले। अगर नहीं बचा पाता है तो भी कोई बात नहीं है, आज उसने हिट करके दिखाया ना, तो आपको ये इतना यकीन हो जाना चाहिए कि जो सेंसेक्स पिछले दस साल में चार गुना हो सकता है, उम्मीद यही है कि अगले दस साल में भी चार गुना हो जाए, ठीक है। लेकिन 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 ये जो मोमेंटम आया है पिछले एक सवा साल में, वो थोड़ा सा स्पेकुलेटिव है, आपको खुद पता है, वहाँ पर एक्सटर्नल फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं। तो आपको यहाँ पर ऐसा डिसीजन नहीं ले लेना है कि मैंने कह दिया चार साल, चार, दस साल में चार गुना हो जाएगा पैसा, तो आप पूरा पैसा यहीं लाकर डाल दो। इंतजार करोगे, इंतजार का फल मीठा मिलेगा, क्योंकि जो सेंसेक्स पंद्रह हज़ार से तीस हज़ार, तीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार हुआ था, उसका भी चार्ट आप देख लीजिए, उसका भी चार्ट आप देख लीजिए, वही गिर करके कहाँ चला गया था, याद है ना? याद है? हाँ, गिर गया था ना वापस छब्बीस हज़ार पे। जो सेंसेक्स पंद्रह से तीस और तीस से चालीस पैंतालीस तक आया था, वही गिर के नीचे चला गया था। अब एग्जैक्टली पैंतालीस हज़ार पे आप नंबर मत गेम खेलिएगा कि नहीं नहीं पैंतालीस हज़ार तो आया ही नहीं था कोरोना से पहले। बात के मर्म को समझा कीजिए और वीडियो लाइक कर दिया कीजिए। हम जल्दी मिलते हैं आपसे, कोई सवाल सुझाव हो तो पूछ लीजिएगा। अभी इतना ही, नमस्कार।